एक लड़के को अपने नेबर में रहने वाली लेडी अच्छी लगने लग जाती है उसके बारे में उसने और भी जाना तो बहुत सारे राज बाहर आए Hello friends, आज मैं आपको American Affair 2008 की एक Hollywood movie explain करने वालो ये एक coming of age movie है अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम अमारे main character Adam को देख सकते है Adam अपने स्कूल में था वो अपने फ्रेंड से कहता है कि वो लड़का तुम्हें गे बुला रहा है कि इसके बारे में तुम कुछ भी नहीं करोगे वैसे भी तुम कुछ कर भी नहीं सकते है इस तरीके से जिटाने के बाद Adam के फ्रेंड ने उस लड़के को बहुत मारा जब ये फाइट खतम हुई तो Adam को भी मारता है Adam है Catholic स्कूल में बढ़ता है तो वहाँ की सिस्टर वहाँ पर आए और इन दोनों को लेकर जाती है इन दोनों को एक दिन के लिए डिटेंशन में डाल दिया गया था Adam का फ्रेंड उससे बहुत ही गुसा था क्योंकि उसकी वज़े से ही फाइट हुई थी Adam भी रेलाइस करता है कि उसका है करना बहुत ही गलत था तो उसे हो सौरी भी कहता है आज जो फाइट हुई थी इसमें Adam का टीथ तूट चुका है वो घर जाकर इसे गलीव से चिपका लेता है रात में डिनर करते वाग कुछ न्यूड मैगजिन्स वो पढ़ रहा था तब यह अपनी नेवर पर उसकी नजर बढ़ती है उसकी नेवर हमारी और एक मेंन केरेक्टर है जिसका नाम है कैथरीन कैथरीन किसी आदमी के साथ थी उसने कुछ जादा पहना नहीं था एक दिन जब वो घर पर नहीं थी तो जाकर उसका मेल वो लेकर आया इस मेल में उसे ब्रेजिडेंट कैनेडी का लेटर मिलता है यह हमारी स्टोरी उस टाइम की है वो जब मेल बढ़कर बाहर आ रहा था तो कैथरीन ने उसे नोटीस किया वो पुछते हैं तुम यहां कर क्या रहे हो एडम ने कहा कि मैं कुछ काम ढूंड रहा हूँ मुझे यूरोप पर ट्रीप पर जाना इसके लिए थोड़े से पेसे अगर मेरे पास होगे तो अच्छा होगा अगर आपके बास कोई काम है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ कैथरीन ने उसे घर में इन्वाइट किया पुछती है तुम क्या कर सकते हो एडम ने कहा क्यूजल जो भी चीज़े होती है घर का काम, गार्डन यह सा मैं मैंनेज कर सकता हूँ एडम को गार्डन का काम देने के लिए मां जाती है एडम राथ में हमेशा एडम को किड़की से देखता है उसकी फोटोस भी लेता है अगली दिन स्कुल में एडम की फ्रेंड फेट उसे बात करती है उसे लाइक करती थी तो आज शाम उसने अपने घर पर उसे बुला लिया बहाना तो सिर्फ म्यूजिक सुनने का था ये बात कर बात है उससे पहली वहाँ पर सिस्टर आगे एडम के कान किच कर उसे वहाँ से लेकर जा दिया घर आने पर एडम कैथरिन के पास बोचता है उसे कहता है कि आपने मुझे garden का काम दिया था Catherine के घर में Adam ने बहुत सारी paintings देखी यह सब Catherine की paintings थी Adam कहता है इसमें तो सिर्फ मुझे color दिखाई दे रहे है उसे कुछ भी लोग वेकर आप कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देते Catherine कहा दिया तुमें उसमें जो भी देखना है वो तुम देख सकते हो वैसे भी इसका form डेड हो जुगा है इसका मतलब है यह slowly slowly मर रहा है वो फिर Adam का अपनी garden दिखाने के लिए लेकर गई एक बहुत ही beautiful garden थी पर Catherine कहा दिया मुझे इससे पूरी तरीके से मिटा देना है इसके बाद वो फिर से प्लान करेगी Adam भी समझ गया कि इस garden की फुल मूर्शा जाते है इस वज़े से Catherine इसे फिर से बनवा रही है Adam garden में काम करने लगया और थोड़ी देर बाद Catherine उसके पास आई और वो बहुत ही अच्छे से dress थी Adam गहता है आप बहुत ही beautiful लग रही हो Catherine हसती है और वहाँ से चली जाती है Adam जब रात में घर पर है तो उसकी मदर फादर नोटिस करते है उसके कपड़े बहुत ही ज़्यादा खराब है वो Catherine के लिए अब काम करता है इसके बारे में उसने उन्हें बता दिया इस बात से उसकी मदर बहुत ही ज़्यादा अफसेट हो गई थी उसे समझा दिया कि Catherine एक अलग टाइप की लेड़ी है तो हमारी तरह नहीं है उसने बहुत ही अलग अलग चीज़े की हुई है उसे इंडारेकली पता रही थी कि Catherine का चारेक्टर अच्छा नहीं है आडम कहता है कि आपने ही तो कहा था कि मुझे कुछ पैसे कमाने चाहिए ये बाद आडम के फादर को भी सही लगी वह कहते है तुम काम तो कर सकते हो पर काम हो जाने के बाद डारेकली घर पर आना आजरात फिर से आडम कैथरिन के घर के सामने नज़र रख रहा था तो उसने देखा कि बहुत बड़ी बड़ी गार्डिया खड़ी हुई थी उसने अपने दूरबीन लगा कर देखी तो प्रेसिडेंट कैनेडी को वहाँ देखता है वो इस बात से शौक्ट हो गया अगले दिन गार्डन पर काम करते हो उसने कैथरीन से कहा कि आप जब बोल रही थी कि प्रेसिडेंट कैनेडी आपका फ्रेंड है तो आपने बहुत ही सच कहा था मैंने कल रात उन्हें आपके घर में देखा कैथरीन गुस्ताओ कर बोल थी इस बारे में तुम भूल जाओ कभी भी इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कुछ चीज़े प्राइवेट रखनी चाहिए आडम को अपने पैरेंट से पता चला था कि कैथरीन का भी एक बेटा था इसके बारे में भी उससे पूछ लेता है कैथरीन गहती कि अब वो तुमारी एज का होता वो बहुत ही स्वीट था कैथरीन आडम को अपने बेटे का दरा समझती है या आडम को अच्छा नहीं लगता दोनों की बातों से में पता चलता है कि कैथरीन और उसका हस्बन इन दोनों में फाइट है थोड़ी देर में जब कैथरीन गहर से बाहर गई तो आडम उसका पीछा करता है कैथरीन आज लूशियन से मिलने के लिए गई थी कि उससे उस तरीके से बात नहीं होती है कैथरीन गहती है कि वो मेरा कुछ भी सुनने ही रहा उस राज जब वो ब्रेजिरेंट से मिली थी वो लास्ट टाइम था आज शाम फेट ने आडम को अपने घरवर बुलाय था उसके घर पर जाता है ये म्यूजिक सुनते है और फिर किस करने लग गए किस करते करते आडम का दाथ निकला है जो उसने गलू से चिपका हुआ था ये फेट को बहुत ही घटिया लगा कहती है इस दाथ को तुम फिक्स करवा दू इसके बाद हम फिर से मिलेंगे जब एडम ने अपने पैरेंस को बात बताए कि उसका दाथ तूट चुका है तो उस पर वो बहुत जादा गुस्सा हो गए थे उन्हें लगता है कि इसके बारे में उसे पहले बताना चाहिए था वो कैथरिन के घर पर काम कर रहा है तूट के बारे में नहीं बताया इन सब बातों से मदर बहुत ही अपसेट थी एडम भी अपसेट होकर कैथरिन के घर के बाहर खुम रहा था उसने अंदर देखा कि पार्टी चल रही है वो खिटकी से देखने लग गया तब ही कैथरिन का हस्बंड जिसका नाम है ग्रहम यह उसे पकड़ लेता है उसने कहा कि इस तरीकी से नज़र रखना गलत बात होती है मैं तुम्हें जेल में भी डाल सकता हूँ उसे पकड़ कर घर के अंदर लेकर आया कैथरिन अपने फ्रेंज के साथ ड्रक किये थे ग्रहम उसे गयता है कि तुम्हें हो क्या क्या तुम इतनी दूर क्यों चली गई कैथरिन गयती है हमारे बेटी की डेथ हो जाने के बाद तुम्हें मेरा ख्याल रखना चाहिए था ग्रहम भी यही बाद चाहता है वो फिर से अपने फैमिली को पाना चाहता है पर इन दोनों में बहुत बड़े जगड़े थे ग्रहम नहीं कैथरिन को प्रेजिडन के साथ इंटिमेट होने के लिए कहा था कैथरिन गहती कि हमने जोबी किया इसके बार में सब लोगों को पता है और सब लोग हम पर रहसते हैं ग्रहम को भी बुरा लगा और वहां से चला जाता है अगली दिन एडम ने ग्रहम पर भी नज़र रखी ग्रहम इस बार लुशेन से मिल रहा था ये दोनों डिसकस कर रहे थे कि कैथरिन का क्या क्या जाए ग्रहम लुशेन से खहता है कि कैथरिन के पास एक डायरी है उसके साथ जो भी होता है इस सब के बार में उसमें लिखती रहती है ये डायरी होना एक बहुत ही बड़ा रेस्त था पर एक Catherine के लिएक safety है अगर उसकी agency ने उसे hurt करने की कोशिश की तो सारी चीज़ों expose कर सकती है इस diary के बारे में सुनने के बाद Catherine जब घर पर नहीं थी तो Adam उसके घर में आ जाता है diary को ढून लेता है अजानक से Catherine भी किसी और के साथ वहाँ पर पहुश गई थी Adam closet में छुप गया और उन दोनों को intimate होता देख रहा था उस आदमी के जाने के बाद Catherine ने कहा कि मुझे बताए कि तुम यही हो तुमारा back बहार ही पड़ा था Adam उसे sorry कहता है पर Catherine ने कहा तुम सिर्फ curious थे वो उसे warn करती है कि फिर से यह सब होना नहीं चाहिए आजराद Adam और उसके सब friends की party थी इसमें वो एक game केलते जिसमें Adam और faith को तोनों को एक minute के लिए closet में जाना पड़ता है Adam ने faith से कहा कि मैंने अपना tooth fix करवा लिया इसके बाद वो kiss करने लग गया जिस तरीके से Adam ने Catherine को intimate होता देखा था उसी तरीके से वो faith के साथ भी intimate होना चाहता था पर इस बाद से faith ज़रा uncomfortable हो गई वो उसवर गुसा होकर वहाँ से चली जाती है Adam जब घर पर आया तो Catherine की घर से बहुत ही loud music चल रहा था उसे देखने के लिए पहुच जाता वो बाहरी बारिश में भीक रही थी वो Adam को देखकर उसके साथ घर में आ दिया वो ड्रिंग ले रही थी तो उसने Adam को भी ड्रिंग ओफर किया इसके बाद वो Adam के साथ paint करने लग गई Adam ने Catherine को kiss करने का try किया पर Catherine ने उसे रोक ले दिया इसके बाद इस दोनों paint से ही खेलने लग गए सुबा मॉर्निंग में हम देखते हैं कि Adam के पैरन डिसकस करे थे एक्चौल में Adam के फादर का एक निव जगा पर transfer हुआ था मदर Adam के लिए ज़रा वरीर थी को अकेले उसे किस तरीके से manage करेगी जब वो उसे उठाने के लिए गई तो उसके सारे कपड़े color से भरे हुए थे इस बात पर वो बहुत जाता गुसा हो जाती है और रात में Catherine के पास था ये बात पता चलने के बात वो फादर से कहती है कि अभी के भी उसके पास जा उसे कहो कि Adam से कोई भी और relationship ना रखे Adam को कोई भी काम करने की ज़रूद नहीं है फादर जब Catherine के पास पहुचे तो Lucian वहाँ पर आय हुआ था Lucian उसे बात करता है तो फादर के बारे में Lucian को सब चीज़े पता थी यहाद तक कि उनका डांसपर भी होने वाला है इसके बारे में वो बोल लेता है यह सब बात सुनकर फादर बहुत ज़्यादा डर गए थे उन्होंने Catherine से कहा कि प्लीज आडम को कोई भी काम मत दे न Catherine भी इस बात के लिए मान जाती है घर पर आने पर फादर भी आडम पर बहुत ज़्यादा गुसा हो गए थे वो कहते हैं Catherine से कोई भी रिलेशनशिप अब तुमें नहीं रखनी है तुम स्कूल जाओगे और सिधा घर पर आओगे आज Lucian Catherine को समझा रहा था कि तुम President को समझाने की कोशिश करो कुछ ना कुछ तो चीज़े बदल नहीं चाहिए वरना President को यह बदलना पड़ेगा Catherine समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गड़बर होने वाली है उसने President को कॉल करकर वान करने की कोशिश की पर उसे पूरी तरीके से उग्नोर कर रहे थे दाथ में वाइट हॉस पर भी जाकर आती है वहाँ के गार्ड से उसने बुझा अगर President को कोई गोली माय रहा हो क्या तुम उसके सामने आ जाओगे गार्ड गहता है मैं मेरी duty honestly करूँगा इसके बाद मुवी में President Kennedy का assassination हो जाता है एडम को जब ये बात पता चली तो Catherine के पास आया वो बहुत इडिस्टब्ट थी रो रही थी एडम उसे सहार देता है Catherine कहती है इसमें मेरी गलती नहीं थी मैंने उसे वोन करने की बहुत कोशिश की थी मोगे का फायदा उठा कर Adam Catherine के साथ intimate होना चाहता था पर Catherine गुसा आओकर उसे वहाँ से निकाल देती है Catherine को पता चला कि उसकी notebook कायव है ये उसके लिए बहुत important थी वो एडम के घर पर आई पर मदर उसे बात करती है एडम उसे मिलने नहीं देती है Catherine ने कहा कि Adam के बास मेरी एक चीज़ है प्लीज उसे वापस करने के लिए कहिए गर पर Catherine से मिलने के लिए उसका आजबन Graham आय हुआ था उससे कहता है प्लीज notebook वापस कर दो इससे तुम बहुत ही safe रहोगी Catherine कहती है कि जब मैंने तुम से शादी की थी तुम बहुत ही अलग person थे अब तुम क्या बन चुके हो Graham कहता है कि resident की date तो होने वाली थी वो किसी का भी सुनता नहीं था इसमें किसी की भी गलती नहीं है वो Catherine से sorry कहता है उसने कहा हमारे बेटी की date के बाद मैं सिर्फ तुमें ही दोशी मान रहा था वो एक accident था जिसमें Catherine दोशी नहीं थी Graham ने कहा कि प्लीज मुझे माफ कर दो वो फिर से उसके साथ नई जिंदगी स्टार्ट करना चाहता है कहता है हम इन सब से दूर एक अलग country में चले जाएंगे Catherine भी इस बात के लिए मान की शाम में वो लुशन से मिलने के लिजाती है उससे कहती है तुम्हें नोटबूक में नहीं देने वाली वो नोटबूक मेरी एक safety है अगर मुझे किसी ने भी हाम करने की कोशिश की तो सारी चीजे मैं expose कर सकती हूँ लुशन कहता है कि मैं उस नोटबूक को ढूंड लूँगा मुझे बता है कि तुमने उसे छुपाई हुए है किसी ऐसे आदमी के पास जिस पर मैं शक भी नहीं करूँगा लुशन को पता था कि डायरी एडम के बास है Catherine इस बात से बहुत ही डर गी लुशन के पास आती है और कहती है प्लीज वो डायरी मुझे वापस करतो अब मैं यहां से चली जाने वाली हूँ लुशन कहता है कि तुम क्यों जा रही हो वो गहती है कि लाइफ में परपस ढूंडने के लिए मेरा बेटा, मेरा आर्ट यह सब चीज़े मेरी लाइफ को मीनिंग दे दे थे जैसे आप बड़े होते जाते हो तो यह चीज़े आप लूज करते हो यह हमेशे आपको ढूंटी रहनी चाहिए कुछ न्यू चीज़े ट्राइ करना चाहिए यह एडम के लिए एक लाइफ लेसन था अगली दिन स्कूल से जब एडम जल्दी घर पर आता है तो उसका कमरा देहसनेस पड़ा हुआ था लूजन घर पर आकर कैथरीन की डायरी लेकर गया था एडम कैथरीन की घर पर बहुचा तो वहाँ लूजन है उसने उस डायरी को जला दिया लूजन एडम से गहता है कैथरीन ज़रा डिस्टरब थी उसने अपनी लाइफ अच्छी दरीगे से जीए और लास्टली वो ज़रा कन्फियूस्ट हो कही थी जो तुमने पढ़ा और देखा इसके बारे में किसी को भी मत बताना अडम पुछता है कि कैथरीन का है लूजन ने का कि आज तो तुम मिलने वाले थे अडम उसी जगह बर कैथरीन से मिलने के लिए पहुचा पर कैथरीन की नीचे गिर कर डेथ हो चुकी थी कैथरीन की हस्बन को इसके बारे में पता चलने के बाद उसे भी बहुत बुरा लगता है पर लुशन के खिलाब वो कुछ कर भी नहीं सकता Catherine की date के बाद Adam बहुत अपसेट था स्कूल में अपनी friends के साथ उसकी बंती नहीं थी क्योंकि friends के बीच में उसने fight लगाई थी उसके friends मिलकर उसे बहुत मारते है उसने जो भी किया इसका उसे बहुत regret होता है गर बर आने के बाद उसे Catherine से एक courier मिला उसने मरने से पहले Adam के नाम पर एक courier कर दिया था इसमें painting के अलग-अलग parts थे इस parts को जोडने के बाद Adam की picture बनी Catherine के date के बाद Adam को somewhat एक closure मिल जाता है इस experience से हो सिखेगा और आगे बढ़ेगा इसे के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इसे like कर दिजेगा ये बहुत सारे movies लेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दिजे और bell notification icon दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमों के साथ तो दिए ले धाइंग्यो और आप अपने आपका ख्याल रखे